हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं maheri ki recipe। इसे curd rice भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हमने हाफ़ कप चावल लिया है, इसको भिगो लिया है अच्छी तरह से, और ये दो कप हमने dahi लिया है, इसको अच्छी तरह से फेंट लिया है। एक कुकर लेते हैं या पतीला ले लें, इसमें ये दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डालते हैं और इसमें मेथी दाना ऐड करते हैं हाफ़ टी स्पून और एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक चम्मच इसमें हम लहसुन और ये मिर्च का पेस्ट डाल देते हैं, गोल्डन ब्राउन होने देते हैं। इस तरह से ये देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन हो चुका है। हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, एक चौथाई टीस्पून जीरा काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हमने इसमें ये धनिया पाउडर ऐड किया है। यह हल्का भुन चुका है। ये चावल को भी डाल देते हैं। चावल को एक से दो मिनट इस तरह से चलाते हुए भूनेंगे और इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पूरा पानी लास्ट में आपको दिखाएंगे। तो देख सकते हैं हमने अभी एक गिलास पानी डाला हुआ है और ये जो dahi हमने फेंट कर रखा हुआ था इसमें हम डालेंगे और रेगुलर चलाना है वरना ये dahi फट जाएगा। तो इसी में हम पानी भी डाल देते हैं। जैसे हाफ़ लीटर हमारा dahi था और डेढ़ लीटर इसमें हमने पानी ऐड किया, दोनों मिलाकर हमने दो लीटर पानी ऐड किया हुआ है, dahi और पानी। और इस तरह से बहुत अच्छा हमारा ये कुक होगा। ये, ये जब तक बॉयल नहीं आता है तब तक आपको रेगुलर चलाना है वरना ये फट जाएगा। बॉयल आ चुका है, देख सकते हैं उबल रहा, पक रहा हमारा। तो इसमें हम नमक ऐड करेंगे, एक टीस्पून हमने डाला हुआ है, अगर कम लगेगा तो बाद में डालेंगे। और इस तरह से गाढ़ा होने तक और गलने तक इसको हम पकाते हैं। लास्ट में नमक थोड़ा कम लग रहा था तो हमने नमक डाल दिया है और ये गाढ़ा हो चुका है और हमारा ये चावल भी पक चुका है। तो ऐसे हम ढक देते हैं, गैस को बंद कर देते हैं और थोड़ा ठंडा होने के बाद आपको दिखाएंगे। ऐसे जितना पानी दिख रहा था बिल्कुल ये सोख चुका है, देख सकते हैं बहुत अच्छा इस तरह से दिख रहा है। और ये curd rice हमारा बनकर रेडी है। Maher इसे बोल सकते हैं या फिर maheri, हमारे यहाँ इसे maher बोला जाता है। बहुत ही टेस्टी लगता है, मसाला और थोड़ा खट्टा। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर।